इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें, जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है, इसमें डायूरिटिक यानि की वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है, इसलिए सोन बंद कर देते हैं, तो आपका होट अटेक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है, इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में एडियों में सूजन, सिर्दर्द, चक्कर आना, ठकान और स्वाद में बदलाव शामिल हैं, अगर इनमें से कोई भी आपको परेशान करता है या अधिक बिगर जाता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें, मान स्पेशियों में कमजोरी, सूखे मुह और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय बहुत सारे तरल पदार्ट पिएं, इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किड्न प्रणी में कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए, अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेश या हिरदय के इलाज के लिए किया जाता है, आपको अपना ब्लड प्रेश, किड्नी फंक्शन, इलेक्ट्रोलाइट का स्तर और ब्लड शुगर स्तर को नियमित रूप से चेक करना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि यह दवा ठीक से काम कर रही है, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल पर क्लिक करें, धन्यवाद.